नमस्कार दोस्तों रोजना राशी फल दखने के लिए चैनल को शब्सक्राइब कर लें श्राथे वेल आइकन को प्रेश कर दें ताकि दोस्तों आपकी राशे से जुड़ सभी जानकारियां शब्से पहले आप तक पहुंशके और आप उन्हें देखकर अपने जीवन के उत् मत्रब से देर शारे शुब कमना है तो आई दोस्तों इसे के शाथ बात करते हैं याशु में गरहों के सिद्धिक याशी होंगी क्या क्या यूग बनेंगे और इन्हें शबीक अश्रापकी राशी पर क्या होगा किन-किन चीजों को लेकर याश में आपको श्राव दनेने ह दोस्तों इस दिन शुक्रवार करेंगे और पुशिन नाम का इस देने दूस्त रहेगा दोस्तों इस दिन शुब नाम का श्रव योग रातरी के प्रातर काल एक बचकर उन्षट मेर्ट रहेगा उशको प्रांद इस दिन राहू कर के शमय की बात करें अर्था अशुप शमय की दोस्तों यह शमय आपको भी शुब और महत्पुन कारियों को बिल्कुल ना करें तो दोस्तों यह शमय रहेगा शुबा के 10 बसकर 46 मिट लेकर दोपार के 12 बसकर 10 मिट तक और दोस्तों चनरमाई दिन ककराशी पर शुनचार करेंगे दोस्तों सत्य हमेशा प्रिशान होता है लेकिन पराजित नहीं होता मनिश को दब तक कुछ सच नहीं लगता जब तक वो उसका स्वेंग अनुभव नहीं कर लीता अगर आप सच बोलते हैं तो आपको अधिक याद रखने की जरत नहीं होगी दोस्तों कौन कहता है कि इंसान रंग नहीं बदलता किसी के मुँपे एक सच तो बोल कर देखिए एक नया ही रंग शामने आएगा सच्चा व्यक्ति नो तो नास्तिक होता है और नो ही तो आस्तिक होता है बलकि सच्चा व्यक्ति हर्च में वास्तिक होता है सच सुनने से नो जाने क्यों कतराते हैं लोग सुनकर जूठी तारिफ खुब मुस्कराते हैं लोग नो रख रिस्तों की बुनियादी में कोई जूठ का पत्थर लहर जब ते जाती है तो धोरेंदे भी तूट जाते हैं दोस्तों जुट मत बोलो क्योंकि एक छोटा जुट भी एक बड़ा अलगाव पेदा कर सकता है तो चलिए इसे की साथ बात करते हैं आज की राशिफल की देनी राशिफल दोस्तों यश्मे कुछ पुराने मद्वेद्धूर होंगे तथा आपसी समधों में पुनह मदूरताएंगी आपको बदा दें कि यश्मे जमकर मेहनत करने का श्मे होगा और शबलता भी निस सिद्धै दोस्तों आपके विन्नमर स्वभाव से आपकी लोग पर दिताता था शाख में भी यश्मे ब्रिद्धी होने वाली है इसको प्राहतों से यश्मे कर आपकी सावधनी को लेकर बात करें तो दोस्तों किसी-किसी समय ठकान वपिर तनाव को विजशे आपने नकार्तमक विचार भी हावी होशकते हैं लेकिन आपको यश्मे अपन बनाई हुए नितियों पर भी कारें यह आपके लिए यश्मे बैतर होंगे और शुप्राहतों से यश्मे आपके लिए समयोंगे आपको बता दें कि कड़ी मेहनत के बावजुद भी पश्तितियों में मन चाहा पदलाओ नौद एकपन आपके चिंता का कारण भी होशकता ह अधिक चिंता के कारण आप अपनी शमता के नुशार काम नहीं कर पाएंगे जो बाते आपके पक्ष में हैं उनका अधिक फाइदा उठाने की यश्मे खोशुद करें और जिन बातों पर आपका नेंतरन नहीं है यश्मे बातों को अभी अधिक महतों नौद देते वे आगे बढ़ते रहेना चाहिए इसको प्रांतों से शमय आपके लिए समोगे आपको बता दे कि दूसरों में खर्चाओं के सिती बने रहेगी फ्रतु आयके श्रोद भी यश्मे बैतर होने वाले हैं इसे तो खर्चाओं की परिशानी नहीं रहेंगी आपको बता दें कि श शुरुआत में कुछ कारियों में रुकावट आने से टेंसन रह सकती हैं परन्तु आपको बता दें कि देरे देरे सब्समान हो जाएगा या शुबेश सकार्तमक दिश्टिकों रखना आपके लिए अतियाउशा होगा तो इन पर ध्यान दें बायों के साथ भी सम्मद अधिक बढने होंगे आपको बता दें कि अभी आप खुद के प्रति अधिक जागरुग हो रहे हैं इसकी वज़ाशे आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं इस बात का फर्क करना आपके लिए अशान रहेगा आपको बता दें कि परिवार के शाथ सम्मन्द ठीक बनाने और शवाव को शरल वह पर मधूर बना कर रहें कटूरता पूर्ण वयवार्शे इसकी वज़ाशे समाज में आपका जो है छवी इसमें बिगड़ सकती है या फिर आपकी छवी में इसमें आचा सकती है तो दोस्तों इन पर ज़रूर द्यान दें यह आपके लिए इसमें भ विचार नों करते हुए अपने किरिति करने में आपको ध्यान देने की आवश्ता होंगी आपको बता दें कि जो समय होंगे आपके लिए मंन में बढ़ रहें नकार्थक विचारों को पेज़िए आपके खुद के प्रती ही नकारकता बढ़ रही है तो दोस्तों इन पर आपके अंदर जो है लाने की कोशिश करना चाहिए इसलिए दोस्तों इसमें आप मेंट्रेशन पर जवरू ध्यान दें यह आपके लिए बैतरों कि इससे आपकी उर्जा और आत्मिश्वास में आपके बढ़नेंगे वाले और इसको पराण दोसे इसमें आपको बता दें कि गरह गोचर इसमें आपको कोई बहतरिन उपलावदी भी देने के लिए ततपर है मित्रों तदा रिष्टेदारों के शाथ अपना भावनोतों के लगाव रखें दोस्तों आपको बता दें कि किसी नई दिकी व्यक्ति की शमसिया को हल करने में आपका खाब्स समय वहतित भी होगा और इशा करने से आपको आत्मी खुशी और अनुभती भी होने वाली है आपको बता दें कि कोई शौक पुरुन शमाचार मिलने से मन में उदासी रह शकती है दोस्तों कोई शमय धार्मिक अथ्वा अध्यात्मे गत्वियों में भी शमय को उतित करें इससे आपको शुकून मिलेगा यवाओं को अपने केरियर शमंदी किसी प्रजक्ट में विफलता मिलने से दोबारा प्रयाश करना पड़ सकता है और इसको प्राण दोस्तों यह शमय आपको बदा दें कि पेसे समंदी यदि कोई वैवार हुआ है तो दोस्तों उससे जुड़े कागजात को यह में समाल कर रखिये फिलाल आप जरूत से अधिक कठोर बन रहे हैं जिसकी वज़े से करेवी समंदों में भी दरार आपको नजराएंगी आपको बदा दें कि अपने अंदर बढ़ते हुए गुष्य को कावो में रखने की यह में आपको कोशिक करना चाहिए यह आपके लिए यह में बैतर शाविद होंगी यह जो शमय हूँगे आपके लिए लाबदा रिक शाविद होगा यह निवेश आपके लाबदार रिक शाविद होगा नोकरी समंदी भी कुछ समोंद आपके लिए सामने आने वाली है दोस्तों आपको बता दें कि षमे वर्थ किये बिना तुरुत इने हासिल कर लें यह आपके लिए वैसमे वाइसाइक कारियों तरीकेशिश समय को वहितित करें शावधनियों को बढ़ते हुए आगे बढ़ें तबी जाकर आपके शबलता में कोई आच नहीं आने वाली है आपको बता दें कि किसी वेकारे में पेशा निवेस करते हैं इसमें किसी अनुभवी व्यक्ति की शला मसवरा ज़रूर लें ये आपके लिए बहतर होंगे बाउकता में आकर बिना सुचे समझे कोई भी जो है दुसरों के उजनाओं पर अनुसरां करना आपके लिए इसमें गलत रहेगा तो दोस्तों इन पर आप शावधानी बरतें ये आपके आपके केरेट के लिए इसमें बहतर शावित होंगे आपके केरेट के लिए आपके वाईशाय के लिए समझे आपको बता दे कि कारेस्तल पर शवी कारें अपनी निगरानी में ही करें या पर अपनी निगरानी में करवाएं ये आपके लिए बैतर होंगे दोस्तों येश में इस्टाप आधी पर जो निग्राली रखना आपके लिए अतियाफ्शो होगा इंपोर्ट एक्सपोर्ट से समझेद वह इशाय में भी येश में अच्छा मुनाफ़ा होने की संभावना बन रही है नोकरी में अच्छे कारियों में परगति होंगी जो येश में आप उन में लाप्रवाई ना पढ़तें किसी परकार की निक्वारी होने की अर्संग का बन रही है और इसको प्राम दूस्य इसमें आपके केरेक्ट्रिजिस अब होगे आपको बता दे कि दोस्तों ये शमय करमचारीों से समदित कोई शमस्या दूर हो शकती है अगर कोई नया वाईपार या पिर नया काम सुरू करने की कोशिश कर रहे हैं होने वाली है और इसके प्राइब दोस्तों अपने प्रेम शंबंदों में किसी अन्य व्यक्ति कहते ना होने यह आपकी लब लाइफ लुष्में बहतर की और इसके प्राहतर वातरों ले रहेगा परण्तों घर की सदस के स्वास को लेकर यसमें चिंता रह सकती है और इसके प्राहन दोसे इसमें आपके लिए समयोंगे आपको बदा दे कि दोस्ते यह में प्रेम शंबंदों में नहीं दिक्यां तो बढ़ेंगी और विभायतों के लिए भी कोई अच्छा रिस्ता इसमें आने की उम्मीद बढ़ रही है और इसके प्राहन दोसेश में आपके लिए समयोंगे आपको बता दे कि पती पतनी का सवय आत्मर रवाया घर में शुक्षांती का कारग बनेगा मित्रों के शादवी मिल जोल तदा गेट विदर सब को खुसी देने वाली है और इसमें अगर आपकी स्वास क के लिए बहतर शावित होंगे और इसके प्राहन स्वास आपका अंतों में उत्तम होगा अगर आप शावधनियों को बढ़तेंगे वैस्ति दिंचरिया रख कर आप और रदीश में स्वास्त और उर्जवान महसूस कर सकते हैं तो दोस्तों जरूर इन पर ध्यान दे यह इसमें बहतर शावित होंगे यश में आपका भागिशाली रंग रहेगा आश्मानी और भागिशाली अंक रहेगा छे